ये तो मैं सभी अपने टिस्टी बाइनों से ये अपनी करूँगा कि वोटिंग मैक्सिमम करें, सब लोग वहाँ आए और अपना अन्मत जरूर डालें मनशकार, मैं पहलवी, आप देख रहे हैं MMPB आवाज, स्वागत हैं हमारे खास कारेकरम समाज जगैनी में श्री अग्रसीन इंटरनेशनल हॉस्पिटल 2022 के चुनाव में, आज हमारे साथ मौजूद है एक ऐसी शक्से जिन्होंने हॉस्पिटल की नीव रखने में महटपूंग भूनी का निभाई है हम बात कर रहे हैं सुरेश अगरवाल जी की, जिन्होंने कह सकते हैं कि एक तरह से हॉस्पिटल पे अपना सब कुछ निच्छावर कर दिया और देन रात हॉस्पिटल के लिए सेवा भी प्रदान की है तो आईए उनसे बात करते हैं और उनके विचार जानते है सबसे पहले तो बहुत-बहुत स्वागत है हमारे चानल में आपका जान्यवाद सबसे जानना चाहूंगी कि आप हमारे दर्शकों को सबसे पहले अपने बारे में बताएं मैं सुरेश अगरवाल, सिर्याजिसन इंटरनेशनल होस्पिटल का फाउंडर बारे साल तक मैं जनरल सेकेटिर रहा हूं उसके बाद चीफ एडवाजर की पोस्ट से मुझे नवाजागा और अभी करेंट में मैं कोशा देख्श हूं और हॉस्पिल का प्रेना सोत भी हूं आपने परीचे में बताया कि आप हॉस्पिटल से कई सालों से जुड़े वे हैं तो मैं जाना चाहूंगी कि पहले जब चुनाव होते थे तो ये अलग-अलग टीमें चुनाव लड़ती थी देखे वैसे तो ये समाजिक संस्ता है और समाजिक संस्ताओं में कभी भी इलेक्शन अवरीड हो तो ज़्याद अच्छा है आपस में मिलजुल के टीम बने है तो उसका एक अलग महत्विवे रहता है और प्रोग्रस भी ज़्यादा होती है तो मैं तो इस टीम को बहुत अपनी तरब से बदाई देता हूँ एडवांस में और ये अमारी टीम बहुत स्टोंग टीम है वास्पिटिल के लिए सारे लोग जो भी लोग हैं चुनू से इसमें जुड़ेवें और अच्छे एनलजेटिक लोग हैं और भवानने चाहा तो ये पूरी अच्छी मार्जिन से जीत के और समाज को एक अच्छा काम आगे प्रोग्रेस होस्पिटिल को करने में सब होगा मोगा मिलेगा नरेश एरन जी जिस तरह से कारे कर रहे हैं आप उनके पारे में क्या वचार रखते हैं कि वो कितने सक्षम है आगे होस्पिटल को उन्नती के और ले जाने के लिए नरेश एरन जी पहले भी हमारे साथ मामंत्र रह चुके हैं और इन्होंका वर्किंग स्टाइल बहुत डिफरेंट और एनरजेटिक रहता है और अभी भी जैसे पंज़बाग में भी जीत के आएं और हमारे आभी जैसे ऐसे प्रधान के प्रत्याशी हैं और इनकी वर्किंग जो है वो प्रेक्टिकल होती है जो हॉस्पिटल के लिए हमारे को पूरी उम्हिद है कि दो दूबनी चार चोगनी उनती करवाएंगे जी मैं आपसे जाना जाओंगी कि हॉस्पिटल अभी फिलाल फाइनेशिल क्राइसिस से गुजर रहा है जिस तरह से हम देख पा रहे हैं आपकी कुछ विचार आपकी कुछ सजेशन उसको सही रहा पर चलाने के लिए देखे यह बात ठीक है कि थोड़ा वहत क्राइसिस करते हैं नया बिजनिस भी करते हैं तो उसमें समय लगता है उसको सैट होने में ऐसे ही हमारे होस्पिटल में जब स्टार्ट हुआ है अभी तीन साल से ही हमने इसमें काम करना चालू किया है तो स्टार्टिंग में प्रोगम तो आती है और ऐसा नहीं है कि अब डेटू डेए प्रोगेस हो भी रही है और 20-20 में कोरोना के टाइम पे भी काफी हमारे होस्पिटल ने पेशेंट्स के उपर और काफी वर्किंग किया है और उसमें प्रोफिटेबल लेटी भी काफी जनरेट हुई है लेकिन इस ताइम कोशिश यही है कि इसमें और नहीं कई एक दो डेपार्टमेंट समचालू करें जो प्रोफिटेबल है और ज्यादा तर तो क्या इसमें साम गरीब लोगों के लिए फ्री ट्रीटमेंट भी हम वीच वीच में करते रहते हैं और आगे उम्मीद है कि थोड़ा इसमें पेशेंट्स का जब इंफ्लो बढ़ेगा तो प्रोफिट जनरेशन और बढ़ेगा मेरा आखली सवाल आपसे यही होगा कि 573 ट्रस्टी जो है हॉस्पिटल में जो अपना मतदान आने वाले 22 तारी को करने वाले हैं उनसे आप क्या अपिल करेंगे कि किस तरह से मतदान होना चाहिए यह तो मैं सब ही अपने ट्रस्टी बाइनों से यह अपिल करूँगा कि वोटिंग मैक्सिमम करें सब लोग वहाँ आए और अपना अमत जरूर डाले और साथ में यह जो हमारे 24 आपनों की टीम है जो गंशाम जी और शामजाल जी की जो टीम बनी हुई है यह पूरी एनरज लेकर आये तो आपका यह आपका ही जीत है लिए मेरी समट से निवेधान है बहुत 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 शुक्रिया आपने विचार हमारे साथ विवर्क्त कहने के लिए तो यह थे हमारे साथ सुरेश अगर्वाल जी जो की हॉस्पिल के करें और जिन्होंने हम मारे से अपनी बात शेयर की और ट्रॉस्टियों से ये अपील भी की कि जितना हो सके आगे बढ़ चाल कर वोट करें ताकि हॉस्पिटल आगे की कारे प्रगति पर जा सके फिलाल के लिए इतना ही आप बने रहे हैं में पीवी आवास के साथ इस कारे क्रेम के प्राज़क हैं भारत टेस्ट हाउस इटर्नल सॉल्यूशन आराम्या जुएलर्स